हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Padho India पर। आज हम करेंगे क्लास फर्स्ट की इंग्लिश की वीक 26 की वर्कशीट और हम करेंगे इसमें ग्रामर का काम। चलिए शुरू करते हैं इस वर्कशीट को हल करना।
क्वेश्चन नंबर वन में देखिए, colour the animals that you can see in the picture given below. बच्चों इसमें देखिए आपको कुछ जानवरों के चित्र दे रखे हैं, आपको इनमें रंग भरने हैं। जैसे ये जिराफ में रंग भरना है, एलिफेंट हाथी में रंग भरना है, ये है मंकी यानी बंदर, ये है जेब्रा, ये हिप्पोपोटामस यानी दरियाई घोड़ा, यह शेर है और ये टाइगर है। आपको इनमें रंग भरने हैं। आगे बढ़ते हैं, सर्कल द करेक्ट आंसर. अब आपको कुछ क्वेश्चन के सही आंसर पर गोला लगाना है। पहला देखिए, which animal is the tallest, कौन सा जानवर सबसे लंबा है? तो इनमें सबसे लंबा जानवर है जिराफ, हमने उसमें गोला लगा दिया है। अब दूसरा देखिए, which animal is the king of the jungle, कौन सा जानवर जंगल का राजा है? तो बच्चों जंगल का राजा होता है शेर, हमने लायन पर गोला लगा दिया है। थर्ड देखिए, which animal live on tree, कौन सा जानवर पेड़ों पर रहता है? बच्चों वो रहता है मंकी यानी बंदर। अब देखते हैं हम question number two, match the animals with their young ones and then their sounds. यहाँ पर देखिए बच्चों तीन कॉलम बने हैं, पहले में जानवरों के चित्र दे रखे हैं, दूसरे में उनके बच्चों के चित्र दे रखे हैं और तीसरे में दे रखे हैं उनकी आवाज़ें। इनको आपको मिलाना है। जैसे पहला देखिए डॉग कुत्ता, इसका यंग वन जो बच्चा होता है उसको हम पप्पी बोलते हैं और यह बौ बौ करता है, हमने इसकी आवाज़ से मिला दिया। फिर देखिए टाइगर, टाइगर के बच्चों को कहते हैं कब और टाइगर की आवाज़ होती है रोर यानी दहाड़ना। कैट बिल्ली, बिल्ली का बच्चे को हम कहते हैं किटन और इसकी आवाज़ होती है म्याऊं म्याऊं की, तो हमने इनको भी मिला दिया है। काउ यानी गाय, गाय के बच्चे को हम कहते हैं काफ या बछड़ा, इसकी आवाज़ होती है मू मू। फिर देखिए पिग यानी सुअर, इसके बच्चे को हम कहते हैं पिगलेट और इसकी आवाज़ होती है ओइंक ओइंक। इस तरीके से हमने इनको आपस में मिला दिया है। अब देखिए question number three, write rhyming words and colour the flowers. यहाँ पर आपको फ्लावर्स यानी फूलों के चित्र दे रखे हैं और आपको इनके अंदर राइमिंग वर्ड्स भरने हैं। जैसे पहला देखिए मैन, फैन, पैन, कैन और बैन, ये हमने राइमिंग वर्ड्स कर लिए। दूसरे में सेट, गेट, नेट, जेट और बैट। तीसरे में देखिए लॉट, कॉट, हॉट, गॉट और डॉट। फिर अगले फ्लावर में देखते हैं डेन, हेन, मैन, पेन और टेन।
इस वाले फ्लावर में देखते हैं कट, नट, बट, गट और हट। अब बच्चों आप इन फ्लावर्स में अपने मनपसंद रंग भर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, describing words. Describing words वो शब्द होते हैं जिनसे हमें किसी के बारे में पता चलता है कि वह कैसा है। जैसे इसमें देखिए, यह है चाय। चाय कैसी है? हॉट या गर्म, तो हम इसको बोलेंगे हॉट टी, तो हॉट इसका डिस्क्राइबिंग वर्ड होगा। इस पेड़ को देखिए, पेड़ कैसा है? बिग यानी बड़ा, तो बिग होगा डिस्क्राइबिंग वर्ड। अब इस चेहरे को देखिए, चेहरा कैसा है? उदास है। उदास को इंग्लिश में बोलते हैं सैड, तो ये सैड इसका डिस्क्राइबिंग वर्ड हो गया। देखिए अब इसमें क्वेश्चन में देखिए, colour the correct describing word for each of the following and fill in the blanks. अब इसमें है ना आपको चित्र दे रखे हैं और आपको इनके बारे में बताना है कि ये कैसे हैं। पहला देखिए, the cake is sweet, cake मीठा है। दूसरा, the pillow is soft, pillow कैसी है? सॉफ्ट मतलब मुलायम। तीसरा, the sun is hot, sun कैसा है? गर्म है, तो हम लिखेंगे हॉट। फिर फोर्थ देखिए, the girl is happy, लड़की कैसी है? खुश है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, colour all the butterflies with describing words. अब इसमें कुछ बटरफ्लाइज तितलियों के चित्र दे रखे हैं और उनमें शब्दों के नाम लिखे हैं। आपको उन तितलियों में कलर करना है जो कि डिस्क्राइबिंग वर्ड्स हैं, यानी जो बताते हैं कि कोई चीज़ कैसी हो सकती है। तो देखते हैं, एक है बिग यानी बड़ा, हार्ड माने सख्त, फास्ट तेज, ग्रीन हरा और गुड यानी अच्छा। तो ये डिस्क्राइबिंग वर्ड्स हैं। बच्चों यहाँ पर हमारी ये वर्कशीट खत्म होती है और सब्जेक्ट की वर्कशीट के आंसर्स के लिए आप हमारे चैनल Padho India को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you.